अगर आप इन में से कोई भी प्रोटीन बार खाते हो तो ये वीडियो देखना आपके लिए काफी important है इस प्रोटीन बार में और इन प्रोटीन बार में सिफ 30% प्रोटीन होते हैं और वो भी सारा whey protein से नहीं, soy protein और soy nuggets से आते हैं और ये company claim करती है कि इस product में सिर्फ protein नहीं, fiber, essential fatty acids, vitamins and minerals भी है इसके साथ-साथ इन्हों ने ये भी claim किया था कि इस protein bar में ना added sugar है और ना artificial sweeteners है तो इन protein bars का sweet taste आख कहां से रहे हैं? अगर ingredients देखें तो इसमें sugar के जगा दूसरे alternatives जैसे liquid glucose, maltodextrose and malitol डाला हुए इसके साथ-साथ इन protein bars में hydrogenated vegetable oil भी डाला हुए और उसके साथ दूसरे harmful additives भी डाले हुए अब क्या ये protein bar healthy है? वेल अगर हम research देखें तो आप इसके results देखके शौक हो जाओगे protein bars consume करने से आपका fat mass increase हो सकता है दूसरी research ये कहती है कि काफी सारे लोग protein bar को उसके ingredients के basis पर नहीं उसके taste के basis पर choose करते हैं इसलिए health के नाम पर आपको protein bars consume नहीं करना चाहिए अगर करना भी चाहते हो तो ऐसे protein bars लो जिसमें सिर्फ वे protein present हो